प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। जितने विद्यार्थी 4 मार्च को इंग्लिश का पेपर देने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि बच्चों इस वीडियो माध्यम से मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि जो इंग्लिश के पेपर में पार्ट भी होता है उसमें राइटिंग वाले सेक्शन से तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला paragraphwriting, report writing और Article writing. तो बच्चों मैंने इससे पहले paragraphwriting पे बहुत ही अच्छा वीडियो बना रखा है, अगर आप नहीं देखे तो जा करके देख लेना, ठीक ना। पेपर में 6 नंबर का पूछा जाता है। और बच्चों इस वीडियो में से मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि 4 मार्च को इंग्लिश बोर्ड के पेपर में report Writing kaise लिखना है और बोर्ड परीक्षा में report Writing लिखने का सही तरीका क्या होता है, क्या देखकर एग्जामिनर फुल मार्क्स देते हैं और कैसे देते हैं, सभी चीजों को मैं डिटेल्स में डिस्कस करने वाला हूं। और बच्चों मैं आप सभी को लिख करके दिखाऊंगा कि आप सभी को किस आइडिया के साथ report Writing तैयार करना है ताकि आपके एक भी नंबर ना कटे और पूरा का पूरा नंबर मिले, ठीक ना। और बच्चों ये जो टॉपिक है बोर्ड के पेपर में हर साल 6 नंबर में पूछा जाता है, इसलिए आप सभी संभल रिक्वेस्ट है इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लेना। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले बच्चों मैं आप सभी को 5 ऐसे report Writing बताने वाला हूं जिन्हें अगर आप तैयार कर लेते हैं तो बोर्ड के पेपर में यही आएगा, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, इस बात की पूरी गारंटी है। आइए बच्चों एक एक करके हम यहाँ पे समझते हैं। सबसे पहले आपको तैयार करके जाना है कि write a report on the Independence Day, Independence Day celebration in your school about 80 to 100 words on the basis of the hints given below. आपको क्या करना है बच्चों, आपको स्वतंत्रता दिवस पे एक report Writing तैयार करके जाना है और जो कि आपकी स्कूल में किया जाएगा, और उसको 80 से लेकर के 100 शब्द में तैयार करना है, जो कि बच्चों तीन यहाँ पे जो भी टॉपिक दिए गए हैं उसी टॉपिक के बारे में आप सभी को बताना होगा। सबसे पहला टॉपिक आपको क्या लगाना होगा यहाँ पे समझ सकते हैं कि decorations, decoration of school building, school की जो भी, जो भी बिल्डिंग है उसका किस प्रकार से डेकोरेशन किया गया है, ठीक ना। Flag hoisting ceremony, singing of national anthem, organising culture programmes, principal's speech, distribution of sweet. तो बच्चों इस प्रकार से आप सभी को इस पूरे टॉपिक पे तैयार करके जाना है इंडिपेंडेंस डे यानी कि स्वतंत्रता दिवस पे, और आप सभी को पूरे टॉपिक पे ब-, यहाँ पे पूरा ब-, बढ़िया से तैयार करना होगा। आगे बात करते हैं जो कि सेकंड तैयार करके जाना बच्चों कि write a report on the an election scene, ठीक ना। एक चुनावी जो माहौल होता है उसके बारे में आपको तैयार करके जाना है in about 80 to 100 words, ठीक ना। ये 2022 में पूछा गया था टाइम एंड प्लेस के बारे में कि कब चुनाव हुआ था और उसका स्थान क्या रहने वाला था। Scene surrounding the polling station, जो भी पोलिंग स्टेशन बनाए गए थे वहां का चारों ओर का सीन क्या था, ठीक ना। Scene inside the polling booth, जो भी आपका पोलिंग बूथ से उसका सीन क्या रहने वाला है। पोलिंग मेथड किस प्रकार से पोलिंग हो रहा था। Arrangements Arrangements by the administration. तो आप सभी को इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ पे report Writing तैयार करके जाना है। तीसरा जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और मैं आप सभी को इसी पर report Writing लिख करके दिखाऊंगा और पूरा समझाऊंगा कि भैया 4 मार्च इंग्लिश के पेपर में कैसे report Writing लिखोगे कि एक बार एक, आपका एक भी नंबर ना कटेगा। यहाँ पे पूछा गया कि write a report on the Teachers Day celebration in your school in about 80 to 100 words. ये भी 2022 में पूछा गया था। School decoration, culture programme, speech by principal या speech by chief guest, sweet distribution. तो बच्चों इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आपको पूरा मैं तरीका बताऊंगा किस प्रकार से लिखना होगा। चौथा यहाँ आपको तैयार करके जाना है कि you are the sport secretary of your school on 15 January this year the annual sports day was celebrated in your school, prepare a report on the function. इस पूरे फंक्शन पे एक रिपोर्ट तैयार करना है, प्रिपेयर करना है, पूरा तैयार करके चले जाना है। अगला बच्चा आपको तैयार करके जाना है कि write a report on the poor bus services on local routes in your area. आपके एरिया में जो पुअर बस है ना, ठीक ना, बहुत ही गंदा बस का जो कैटेगरी है, ठीक ना, या सर्विसेज है, उसके बारे में आप सभी को रिपोर्ट तैयार करना है। आइए बच्चों बिना टाइम को वेस्ट करते हुए हम यहाँ पर समझते हैं कि टीचर्स डे सेलिब्रेशन पर किस प्रकार से report Writing तैयार करना है। तो सबसे पहले बच्चों क्या करना होगा, यहाँ पर टीचर्स डे सेलिब्रेशन यहाँ पे बिल्कुल इसी प्रकार से हेडिंग बनाना होगा। एक एक चीज का मतलब समझेंगे, आराम से देखते रहिएगा। इसमें आपको लिखना होगा, यहाँ पर देखिएगा ध्यान से कि by ABC SD Singh school, माने ABC SD high school के द्वारा। इसमें लिखेंगे 6 सितंबर on the auspicious care money like Teachers Day we the students of class 10th decided to do something very special for our teachers. तो बच्चों इसका अर्थ क्या होगा, अर्थ मैं बता दे रहा हूं कि ABC SD high school द्वारा 6 सितंबर शिक्षक दिवस जैसे शुभ समारोह पर हम 10वीं कक्षा के छात्रों ने अपने शिक्षकों के लिए कुछ विशेष किया, ठीक ना। क्या बोलेंगे भैया, कुछ विशेष करने का फैसला किया या किया। आगे हमें बताया जा रहा है, ध्यान समझिएगा कि first we decorated our garden area and decided to hold our functions there. अच्छा, इसका अर्थ क्या होगा बच्चों, सबसे पहले हमने अपने उद्यान क्षेत्र को सजाया और अपना समारोह वही आयोजित करने का निर्णय लिया, ठीक ना। चलिए आगे लिखा गया बच्चों कि the care money started at 8 in the morning with a prayer song for all out our respective teachers. तो बच्चों इसका अर्थ क्या होगा, समझिएगा ध्यान से। इसका अर्थ यह होगा कि समारोह की शुरुआत सुबह 8 बजे हमारे सभी संबंधित शिक्षकों के लिए प्रार्थना गीत के साथ हुई, ठीक ना। इसी प्रकार से बच्चों यहाँ पर समझते चलिएगा, इसी प्रकार से आप सभी को लिखना होगा, ठीक ना। अगर आप इस स्टाइल में लिखते हो तो भैया आपका पूरे पूरे नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर आपका बिल्कुल भी नहीं कटेगा।
आगे लिखा गया है कि then followed by an innovative inauguration where the monitor of our class delivered a speech about Shri Sarvepalli Radhakrishnan and a beautiful portrait of him was gifted to our dearest principal and vice principal. अब बच्चों यहाँ पे इसका अर्थ क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। इसका अर्थ ये होगा कि इसके बाद एक अभिनव उद्घाटन हुआ, अभिनव उद्घाटन हुआ, ठीक ना। आगे लिखेंगे कि जैसे ही अभिनव उद्घाटन हुआ, हमारी कक्षा के मॉनिटर ने श्री सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बारे में भाषण दिया और उनका एक सुंदर चित्र हमारे सबसे प्रिय प्रिंसिपल और उप प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, ठीक ना, वाइस प्रिंसिपल को उपहार में दिया। आगे लिखेंगे, यहाँ पे देखो क्या लिखा गया है, ध्यान से समझिएगा। Then it was followed by our honourable principal speech about the significance of the teachers day. अच्छा बच्चों, इसका अर्थ क्या होगा, ध्यान से समझिएगा, ठीक ना। इसका अर्थ ये होगा कि इसके बाद शिक्षक दिवस के महत्व के बारे में हमारे माननीय प्रधानाचार्य का भाषण हुआ, ठीक ना, हमारे प्रधानाचार्य का भाषण हुआ। आगे लिखेंगे it was continued by a beautiful Kathak performance, a comedy stick and a chorus song all decided to the heroes of our lives the teachers. अब बच्चों यहां से लेकर यहां तक अर्थ क्या होगा, ध्यान समझिएगा। इसका अर्थ ये होगा कि इसके एक सुंदर कथक प्रदर्शन, एक हास्य नाटिका और एक कोरस गीत द्वारा जारी रखा गया जो हमारे जीवन के नायकों को समर्पित था, ठीक है ना, जो हमारे जीवन के नायकों के लिए समर्पित था और एक अध्यापक का था, ठीक ना। आगे यहाँ पे लिखा गया, ध्यान समझते रहिएगा कि this was followed by the distribution of cakes and sweets to sweets to little students by the seniors, ठीक ना। इसका अर्थ क्या होगा, ध्यान समझिएगा। इसके बाद सीनियर्स के द्वारा छोटे छात्रों को केक और मिठाइयां वितरित की गई, ठीक ना। आगे लिखेंगे कि all the students and teachers return the schools in second half, ठीक ना। दूसरे पहर में सभी छात्र और शिक्षक स्कूल लौट आए। Everybody was very happy and content at the end of the day. अब देखो इसका अर्थ क्या होगा कि दिन के अंत में हर कोई बहुत ही खुश और संतुष्ट था। तो बच्चों इस प्रकार से आप सभी को 4 मार्च इंग्लिश के पेपर में report Writing को रिप्रेजेंट करना है। और बच्चों अगर आप इस प्रकार से report Writing को रिप्रेजेंट करते हैं अपने कॉपी में तो भैया आप टॉप कर जाओगे, आपका 70 में 70 पक्का हो जाएगा, इस बात की पूरी गारंटी है। तो प्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देना। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।